जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, जन्माष्टमी का दिन बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है। जिन भी दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही या पुत्र प्राप्ति में रुकावट चल रही है, तो इस दिन अगर एक वस्तु का भोग लगाकर अगर आप ग्रहण कर लेते हैं तो शीघ्र ही आपको मन वांछित संतान सुख के योग बनते हैं। दोस्तों, उस उपाय को जानने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन देखिए रात के 12 बजे भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था और इस दिन भगवान कृष्ण को स्नान कराने के बाद आपको भोग अवश्य लगाना चाहिए। खासकर जिन दंपतियों को कोई भी संतान नहीं है वो इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, इस दिन भगवान कृष्ण को आपको देखिए तुलसी के बीज, तुलसी का बहुत ही अधिक महत्व माना जाता है। आपको थोड़े से तुलसी के बीज लेने हैं और शहद में डालकर आपको भगवान कृष्ण को भोग लगाना है और साथ ही आपको दो केले का भी भगवान कृष्ण को भोग अवश्य ही लगाना है। दोस्तों, जो भगवान कृष्ण का चरणामृत होता है, आपके घर में अगर लट्टू गोपाल जी है तो आप जरूर पंचामृत से भगवान कृष्ण को स्नान कराएं, नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जाकर भी थोड़ा सा चरणामृत अवश्य ले लें। अगर आपको देखिए कोई भी संतान नहीं है तो पति पत्नी दोनों मिलकर इस वस्तु को ग्रहण कर लें, यानी तुलसी के बीज और शहद में डालकर आपको मतलब ग्रहण करना है और आपको एक एक केला भी पति पत्नी को ग्रहण कर लेना है। साथ ही भगवान कृष्ण का जो चरणामृत है वो भी आपको अवश्य ही ग्रहण करना है इस दिन। दोस्तों, अगर आपको तुलसी के बीज ना मिले तो आप तुलसी के पत्ते भी ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके घर में तुलसी है तो आप देखेंगे जो तुलसी पर जो देखिए बीज निकले हुए होते हैं, आपको थोड़े से उसी में से बीज ले लेने हैं, नहीं तो आपको किसी भी पूजा की दुकान में भी तुलसी के बीज मिल जाएंगे। आपको बस थोड़े से ही बीज लेने हैं, आधा चम्मच के करीब, और शहद में डालकर आपको भगवान कृष्ण को भोग लगाना है। और वहाँ पर बैठकर जब आप भोग लगा रहे हैं तो संतान गोपाल मंत्र का एक माला का जाप तो आपको अवश्य ही करना है। दोस्तों, तुलसी के बीज का बहुत अधिक महत्व बताया जाता है। वैज्ञानिक तौर पर भी अगर आपके मतलब गर्भ से संबंधित परेशानियां चल रही है, आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो इस दिन तुलसी के बीज अवश्य ग्रहण करें, निश्चित ही आपको संतान सुख प्राप्त होगा। दोस्तों, इस वस्तु को पति पत्नी भी ग्रहण कर सकते हैं। अगर आप गर्भवती हैं तब भी आप इस वस्तु को अवश्य ग्रहण करें, निश्चित ही आपको मन वांछित संतान सुख के योग अवश्य ही बनेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।